हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग?
जाएगा क्लास तब तक।
वेलकम है आपका योद्धा बैच में। और अभी तक आप लोगों ने excess demand, deficient demand को बहुत अच्छी तरीके से समझ लिया होगा। मैंने आपसे कहा था कि बोर्ड एग्जामिनेशन में ऐसा नहीं हो सकता कि excess demand और डेफिशिएंट डिमांड यानी कि inflationary gap और deflationary gap से क्वेश्चन ना आए। 100% क्लास आपको क्वेश्चन एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे कि ये होता क्या है, डायग्राम बताओ, एक्सप्लेन करो, स्केड्यूल के साथ भी हो सकता है या खाली डायग्राम के साथ भी, और साथ में इसको ठीक कैसे करें, जिसकी पूरी आज ही क्लास। तो वीडियो एंड तक देखना, ये हमने पहले भी मनी बैंकिंग में पढ़ रखा है तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो आज का टॉपिक है measures to correct excess demand और deficient demand. Excess demand यानी कि जहां पे एग्रीगेट डिमांड ज़्यादा है एग्रीगेट सप्लाई से, जिसकी वजह से होता है क्लास इन्फ्लेशन। इसे आप इन्फ्लेशन बोलो, ये यहाँ पे क्रिएट होता है inflationary gap, या आप इसे एक्सेस एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम भी कहते हैं। ध्यान से समझना, इनमें से चाहे कोई भी नाम आ जाए, कोई भी नाम इनमें से आ जाए, चाहे वो excess demand आ जाए, ठीक है, excess demand आ जाए, excess demand, चाहे AD is greater than AS, चाहे इन्फ्लेशन, inflationary gap, ये एक्सेस एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ये अच्छी चीज़ नहीं है। क्यों? यहाँ पे क्लास प्राइसेस बढ़ते चले जाते हैं, चीज़ें महंगी होती चली जाती हैं, तो गरीब लोग बेचारे सफ़र करते हैं, अमीरों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अभी टमाटर महंगा हो गया था, अमीरों को कोई फ़र्क पड़ता है, दो सौ रुपये किलो, क्या फ़र्क पड़ता है जो रोज़ का पचास हज़ार कमा रहा है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसको। गरीब को फ़र्क पड़ता है जो रोज़ का दो सौ, तीन सौ, चार सौ कमा रहा है, ठीक है। तो excess demand को ठीक करना है, इस चीज़ को ठीक कैसे करेंगे, इसके लिए क्लास हमारे पास दो पॉलिसी है। एक पॉलिसी सरकार की है, सरकार ठीक करती है, उसको बोलते हैं fiscal policy. एक पॉलिसी आरबीआई ठीक करती है, उसको बोलते हैं monetary policy, जो हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है मनी बैंकिंग के अंदर। I hope आपने डीपली जरूर पढ़ा होगा अगर आप योद्धा बैच को फॉलो कर रहे हो देन, ठीक है। तो अब जो दूसरा है वो है डेफिशिएंट डिमांड, यानी कि जहां डिमांड कम है, इस सिचुएशन में AD लेस देन है AS, और जिसकी वजह से क्लास डिफ्लेशन बनता है। आप इसे deflationary gap भी कह सकते हो, ठीक है, deflationary gap. और ये अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम है। क्या है class? Under employment equilibrium, okay. ये चीज क्लास आपको ध्यान रखनी है, इनको हमें करेक्ट करना है। तो यार सिंपल सी बात है, excess demand में लोग ज्यादा डिमांड कर रहे हैं, तो उस सिचुएशन में हमें क्या करना है, किसी भी तरीके से मनी सप्लाई को रेस्ट्रिक्टेड करना है। अगर लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, इनके इसका मतलब उनके पास ज़्यादा पैसा है, तो आप मनी सप्लाई को रेस्ट्रिक्ट करो, मनी सप्लाई को रोको excess demand में, ठीक है।
और डेफिशिट डिमांड में लोग डिमांड नहीं कर रहे तो सरकार को क्या करना चाहिए, मनी सप्लाई को लिबरलाइज कर देना चाहिए, ठीक है, लिबरलाइज कर देना चाहिए। तो इन्फ्लेशन या excess demand में मनी सप्लाई को रेस्ट्रिक्ट करना है, रोकना है, जनता के हाथ में पैसा मत जाने दो, वो ज़्यादा डिमांड करेंगे। और डिफ्लेशन की केस में मनी सप्लाई को लिबरलाइज कर देना है ताकि क्लास लोगों के पास आसानी से पैसा पहुंचे और वो डिमांड करें। वो डिमांड करें। देखो, अगर, अगर, अगर आज मैं डिमांड करना बंद कर दूं, सिंपल सी बात है, अगर मैं आज डिमांड करना बंद कर दूं, कितने सारे लोग हैं जो मेरे से डिपेंड है कि मैं उनसे राशन खरीदूंगा, मैं उनसे दूध खरीदूंगा, सब्जियां खरीदूंगा उनसे, है ना, इतनी सारी चीज़ें। अगर मैं वो चीज़ नहीं करूंगा डिमांड, तो वो सारे लोग तो बेरोजगार हो जाएंगे, उनके घर पर रोटी नहीं बन पाएगी, समझ रहे हो। फिर जब उनको इनकम नहीं मिलेगी तो वो भी किसी पे डिपेंड होंगे, भाई हर इंसान कमा रहा है खर्च करने के लिए। अगर मैं खर्च करना बंद कर दूंगा तो अगला इंसान कमा ही नहीं पाएगा और पूरी इकोनॉमी में क्लास प्रॉब्लम हो जाएगी। तो मनी सप्लाई को यहाँ कोशिश की जाती है, फ्री में नहीं बांटा जाता पैसा, किसी तरीके से लोन वोन देके पब्लिक के पास इनडायरेक्टली पैसा पहुंचाया जाता है किसी न किसी कंसिडरेशन के बदले। तो इन्फ्लेशन में मनी सप्लाई को रेस्ट्रिक्ट किया जाता है, डिफ्लेशन में मनी सप्लाई को लिबरलाइज कर दिया जाता है। उसकी क्लास हमारे पास दो अलग-अलग मेजर्स है, फिस्कल मेजर सरकार का है, मॉनेटरी मेजर आरबीआई का है। अब फिस्कल मेजर के अंदर जो कंपोनेंट है वो देख लेते हैं। फिस्कल मेजर के अंदर सबसे पहले, या fiscal policy कह लो क्लास, fiscal policy वो पॉलिसी है, बजटरी पॉलिसी है गवर्नमेंट का to correct the situation of excess demand, deficit demand. और इसके दो पॉइंट है क्लास, सबसे पहला गवर्नमेंट का स्पेंडिंग और दूसरा है गवर्नमेंट का टैक्सेशन पॉलिसी। ध्यान रखना, गवर्नमेंट का स्पेंडिंग और गवर्नमेंट का टैक्सेशन पॉलिसी, ये दो मेजर है जिससे excess demand और डेफिशिट डिमांड को कंट्रोल किया जाता है। सबसे पहला है क्लास गवर्नमेंट स्पेंडिंग। मेरी बात ध्यान समझना, अगर कंट्री में excess demand है तो सरकार अपने खर्चे कम कर देती है, गवर्नमेंट स्पेंडिंग कम हो जाता है। इससे क्या होगा, लोग डिमांड कम करेंगे, सरकार का खर्चा, लोगों की इनकम बनेगी, सरकार खर्ची कम करेगी तो लोगों की इनकम कम बनेगी, तो लोग डिमांड कम करेंगे और डिमांड कम होगा तो इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में आ जाएगी और जो excess demand की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, राइट। और अगर कंट्री में डेफिशिएंट डिमांड है, लोग डिमांड नहीं कर रहे, तो सरकार पब्लिक को फ्री में पैसा नहीं देगी, सरकार कुछ ना कुछ खर्चे बढ़ाएगी। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को हो या गवर्नमेंट स्पेंडिंग को हो, सरकार जो भी पब्लिक वेलफेयर के लिए खर्चा करती है, सड़क बनवाना, नए नए प्रोजेक्ट लाना, वो लाएगी ताकि लोगों को काम करके पैसा मिले, फ्री में नहीं बांटते पैसे। तो गवर्नमेंट स्पेंडिंग को बढ़ा दिया जाता है, तो गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ेगी तो लोगों के पास पैसा आएगा, लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे और डेफिशिएंट डिमांड में डिमांड कम था उसको बढ़ाकर AD As के बराबर लाया गया। excess demand में डिमांड ज़्यादा था उसको कम करना है, डेफिशिएंट डिमांड में डिमांड कम था उसको बढ़ाना है, राइट। यही चीज़ क्लास हमने लैंग्वेज में लिखी है, एग्जामिनेशन में तो लिखना पड़ेगा ना आपको। और ये सारे नोट्स क्लास आपको SPCC app पे फ्री स्टडी मटेरियल के अंदर या हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। It refers to Expenditure of government on public welfare work such as construction of road, dams, bridges, expenditure on education, defense, maintenance of law, ये सारी चीज़ें। तो इन सारी चीज़ों पे सरकार जो खर्चा करती है that is called government spending. अब टू करेक्ट, पहले आपने गवर्नमेंट स्पेंडिंग को एक्सप्लेन किया, फिर to correct the situation of excess demand government reduce their all expenditure so that less income generation in the economy and consequently परिणाम स्वरूप AD will be class AD will less, यानी कि क्लास AD कहीं ना कहीं कम होगा, एग्रीगेट डिमांड कम होगा और इन्फ्लेशन डिफ्लेशन, जो इन्फ्लेशन है या excess demand है वो कंट्रोल हो जाएगा। अगला to correct the situation of deficient demand, अगर डेफिशिएंट डिमांड है तो government increase their expenditure so that more income generation economy, सरकार अपने खर्चे कम कर देगी ताकि लोगों में इनकम जनरेशन और लोग डिमांड करें, और डेफिशिएंट डिमांड में डिमांड कम था, डिमांड बढ़ा के इकोनॉमी को इक्विलिब्रियम में लाया जाएगा और डेफिशिएंट डिमांड को कंट्रोल किया जाएगा। आप इसको रीड कर लो, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है, टीचर को भी समझ आएगा, कॉपी चेक कर भी आपको अच्छा नंबर देगा। कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज नहीं लिखना आपको, लिखना वो है जो बेहतरीन तरीके से किसी को समझ आ जाए। भाषा वही होती है जो हम किसी को बोले तो उसको बेहतरीन तरीके से समझ आ जाए, ठीक है। और ये क्लास ट्वेल्थ है। दूसरा है टैक्सेशन पॉलिसी। ध्यान समझना क्लास, टैक्सेशन पॉलिसी क्या है। टैक्सेशन पॉलिसी में अगर कंट्री में excess demand है, लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, तो सरकार क्या करेगी क्लास, सरकार टैक्स रेट को बढ़ा देगी। और जैसे ही टैक्स रेट बढ़ेगा, excess demand में जैसे ही टैक्स रेट बढ़ जाएगा, ठीक है, टैक्स रेट जैसे ही बढ़ेगा लोग डिमांड कम करेंगे। excess demand में डिमांड ज़्यादा था तो डिमांड कम करके इसको ठीक करेंगे। और डेफिशिएंट डिमांड में, डेफिशिएंट डिमांड लोग डिमांड नहीं कर रहे थे तो सरकार क्या करेगी, टैक्स रेट कम कर देगी ताकि चीज़ें सस्ती हो जाए। देखो यार, टैक्स रेट बढ़ाते हैं चीज़ें महंगी होगी, लोग डिमांड कम करेंगे। टैक्स रेट कम करेंगे चीज़ें सस्ती होगी, लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे, ताकि एग्रीगेट डिमांड जो है वो एग्रीगेट सप्लाई के बराबर हो जाए, right. Taxes are compulsory payment made to the government under any law. By increase in tax burden on the household and the producers, government reduce the purchasing power in the economy. Purchasing power मतलब पैसा। टैक्स बढ़ाएगी परचेसिंग पावर कम हो जाएगा, राइट। और टैक्स कम करेगी तो परचेसिंग पावर बढ़ जाएगा। मैं सौ रुपये कमाता हूँ, दस रुपये टैक्स है तो नब्बे खर्च करूंगा, बीस रुपये टैक्स हो गया तो अस्सी खर्च करूंगा। टैक्स बढ़ेगा परचेसिंग पावर कम, टैक्स घटेगा परचेसिंग पावर ज़्यादा। और क्लास इस तरीके से सरकार एक्सेस और डेफिशिएंट डिमांड को करेक्ट करेगी। आप इस एग्जाम्पल से भी इसको बेहतरीन तरीके से समझ सकते हो, राइट। नेक्स्ट है monetary policy या मॉनेटरी मेजर। ध्यान रखना fiscal policy सरकार की है, तो जब भी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आए कि excess demand और डेफिशिएंट डिमांड को fiscal policy के थ्रू कैसे कंट्रोल किया जाएगा, तो गवर्नमेंट स्पेंडिंग और टैक्सेशन पॉलिसी। एक बात और ध्यान समझना, समझना, क्वेश्चन पूछता है कि सरकार इसको कैसे ठीक करेगी, तो सरकार जब ठीक करेगी तो monetary policy की बात नहीं आएगी, fiscal policy की बात आएगी। आरबीआई कैसे ठीक करेगी क्वेश्चन बोलता है तो बात होगी क्लास monetary policy की, तब fiscal policy की बात नहीं होगी। तो किसके कंपोनेंट देखने हैं क्लास, वो क्वेश्चन को ढंग से आप अच्छे से रीड करना, उसके लिए कि आपको किसके कंपोनेंट पढ़ के जाने हैं, ओके।
चलो, तो जो मॉनेटरी मेजर्स है उसके अंदर क्लास हो गया क्वांटिटेटिव मेजर्स और क्वालिटेटिव मेजर्स। तो सबसे पहले बात करें क्लास क्वांटिटेटिव मेजर्स की, वो क्या है? Quantitative instruments are the traditional tool related to quantity और volume of the money. These are also called general tools. Quantitative measures को जनरल टूल्स भी कहते हैं। और क्वांटिटेटिव के अंदर दो चीज़ें आती हैं क्लास, यहाँ पे क्वांटिटेटिव जो क्वांटिटेटिव है और दूसरा है क्लास क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव में आते हैं क्लास कंपोनेंट आपके चार, आपने पढ़े होंगे पहले भी, बैंक रेट और रेपो रेट, दूसरा है C R R S L R, तीसरा है ओपन मार्केट ऑपरेशन, चौथा है रिवर्स रेपो रेट। और क्वालिटेटिव में आता है क्लास क्या? मार्जिनल रिक्वायरमेंट। आपको ये चार और एक पांच, पांच के पांच कंपोनेंट अच्छे से समझने हैं monetary policy के, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव, ठीक है। क्वांटिटेटिव में बहुत ह्यूज अमाउंट में कंट्रोल होता है, क्वालिटेटिव सिर्फ नाम का है क्लास, इसमें बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता है बैंक के ऊपर कि इन्फ्लेशन डिफ्लेशन, इससे बहुत कम कंट्रोल होता है, इन सबसे बहुत कंट्रोल होता है। तो एक एक करके समझते हैं क्लास। सबसे पहला पॉइंट है बैंक रेट या रेपो रेट। देखो क्लास, अब बैंक रेट या रेपो रेट ट्रीटमेंट सेम ही है इसका, ठीक है। अगर कंट्री में excess demand है, वैसे मैं तुम्हें समझा दूं, हमने पढ़ तो पहले ही रखा है लेकिन मैं फिर से समझा देता हूं क्लास। बैंक रेट वो रेट है जिस रेट पे कमर्शियल बैंक आरबीआई से लोन लेती है। हम आम जनता है, हम लेते हैं लोन कमर्शियल बैंक से, तो हम जो भी इंटरेस्ट पे करेंगे उसको बोलते हैं rate of interest. Commercial bank RBI से उधार लेगा, कमर्शियल बैंक आरबीआई से जिस रेट पे उधार लेगा उस रेट को बोलते हैं क्लास बैंक रेट। हम लोग कमर्शियल बैंक से जिस रेट पे उधार लेंगे उसको बोलते हैं class rate of interest. Commercial बैंकों का बैंक आरबीआई है, हमारा बैंक कमर्शियल बैंक था। कमर्शियल बैंक आरबीआई से जिस रेट पे उधार लेगी उसको बोलते हैं class repo rate. Short term के लिए रेपो रेट हो गया, लॉन्ग टर्म के लिए बैंक रेट हो गया। नाम जो है चीज़ें ऑलमोस्ट सेम है, ट्रीटमेंट भी सेम होगा। अगर कंट्री में excess demand है तो सरकार क्या करेगी, रेपो रेट को बढ़ा देगी, जो RBI sorry RBI repo rate को बढ़ा देगी, यानी कि आरबीआई कमर्शियल बैंक को महंगे रेट पे लोन देगी, तो कमर्शियल बैंक पब्लिक को भी महंगे रेट पे लोन देगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो लोन कम जाएगा, लोग लोन कम लेंगे, यार बहुत ब्याज है, और लोग लोन कम लेंगे तो डिमांड क्या करेंगे, कम करेंगे, तो एग्रीगेट डिमांड कम होगा ताकि हमारा AD- AS के बराबर हो जाए। excess demand में एडी ज़्यादा था, यहाँ पे आपने एडी को कम कर दिया और अब फाइनली AD- AS के बराबर हो गया, राइट। नेक्स्ट है, दूसरा है क्लास, हाँ अगर क्लास कंट्री में डेफिशिएंट डिमांड हो फिर क्या होगा, बिल्कुल उल्टा। अगर कंट्री में डेफिशिएंट डिमांड है तो आरबीआई क्या करेगी, रेपो रेट को कम करेगी। अगर रेपो रेट कम होगा तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम होगा, और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा तो अमाउंट ऑफ लोन बढ़ेगा। आपने कई बार बैंक में सुना भी होगा आरबीआई ने इतने बेसिस पॉइंट से रेपो रेट को बढ़ा दिया, घटा दिया, न्यूज़ में आता रहता है, ये चेंज होता रहता है, बहुत ज़्यादा समय लगता नहीं चेंज होने में इसको। रेट ऑफ इंटरेस्ट कम, लोन ज़्यादा, और लोन ज़्यादा तो लोग डिमांड ज़्यादा, लोग लोन ले करेंगे क्या, तुम लोग मॉल में जाते हो, पता चले दस हज़ार का तुम फ्रिज खरीदने गए हो, वो तुम्हें ऐसा लोन दे देते हैं, ई एम आई वगैरह कर देते हैं, कहते हैं तुम दस हज़ार का छोड़ो पचास हज़ार का फ्रिज लो, दस हज़ार लाए थे ना, दस हज़ार दो, पचास हज़ार का फ्रिज लो, बाकी चालीस हज़ार की ई एम आई बन जाएगी, इंस्टॉलमेंट्स बन जाएगी, जो क्लास आपको बारह महीने, पंद्रह महीने, अठारह महीने, बीस महीने में या चौबीस महीने में पे करना पड़ेगा, राइट। तो अगर excess demand है तो रेपो रेट को बढ़ा दो, या inflationary gap है या इन्फ्लेशन है या एक्सेस एम्प्लॉयमेंट है तो रेपो रेट को बढ़ा दो। अगर डेफिशिएंट डिमांड है, डिफ्लेशन है, deflationary gap है तो रेपो रेट को कम कर दो। इसे कंट्रोल करने का तरीका, ठीक है। दूसरा है cash reserve ratio, statutory liquidity ratio is equal to legal reserve ratio. आपको पता है सारे के सारे कमर्शियल बैंकों को दो रेशियोज बनाने हैं, वो कंपलसरी है, नहीं तो उस पर फाइन पेनल्टी लगेगा। तो आरबीआई कहती है भैया तुम्हें हर इनिशियल डिपॉजिट का एक फिक्स परसेंट आरबीआई को देना है, that is called cash reserve ratio, ठीक है। बैंकिंग में बहुत डिटेल में पढ़ा है, जरूर देख लेना बैंकिंग चैप्टर को प्लेलिस्ट में। तो आरबीआई इनिशियल डिपॉजिट का एक fix percent class sorry commercial bank अपनी हर एक डिपॉजिट का एक फिक्स परसेंट आरबीआई को देती है, दैट इज कॉल्ड सीआरआर। और हर इनिशियल डिपॉजिट का एक फिक्स परसेंट अपने पास रखती है लिक्विड फॉर्म में, उसको बोलते हैं एसएलआर, ताकि कल को जमा करने वाला अगर पैसा निकालने आए तो हम उसको दे सकें। तो सीआरआर एसएलआर जितना ज़्यादा होगा ना, क्रेडिट गिविंग कैपेसिटी बैंकों की उतनी कम होगी, राइट। क्रेडिट गिविंग कैपेसिटी जो है वो क्लास कम होगी। अगर लीगल रिजर्व रेशियो बढ़ेगा तो क्रेडिट गिविंग कैपेसिटी कम होगी। जितना ज़्यादा रिजर्व बैंक इकट्ठा करेंगे क्लास, उतना लोन कम दे पाएंगे, जितना कम रिजर्व बनाएंगे उतना लोन ज़्यादा दे पाएंगे, ठीक है। तो to control to control inflation या excess demand, ठीक है, टू कंट्रोल इन्फ्लेशन या excess demand, इन्फ्लेशन या excess demand को कंट्रोल करना हो तो लीगल रिजर्व रेशियो को बढ़ा दिया जाता है। बड़ा ध्यान समझना, अगर कंट्री में excess demand है, लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, तो आरबीआई बैंकों से कहती है भैया तुम लीगल रिजर्व रेशियो को ज़्यादा रखो, सीआरआर एसएलआर ज़्यादा रखो, ताकि जनता को लोन कम मिले। लाइक सौ रुपये आपके पास डिपॉजिट आया, पहले तुम दस परसेंट मेंटेन कर रहे थे, दस रुपये और नब्बे का लोन दे रहे थे, अब तुम बीस परसेंट मेंटेन करो, बीस रुपये, अब तुम अस्सी का लोन दो। तो इससे क्या होगा, लोन कम जाएगा और लोगों को लोन कम मिलेगा, तो पहले से वो डिमांड क्या करेंगे, कम करेंगे। अब ये monetary policy का अजम्पशन है कि सारा काम लोन से होगा, कैश से कुछ नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, अभी टू कंट्रोल डेफिशिएंट डिमांड बिल्कुल उल्टा हो गया इसका, टू कंट्रोल डेफिशिएंट डिमांड, अगर डेफिशिएंट डिमांड को कंट्रोल करना हो तब क्या होगा, तब लीगल रिजर्व रेशियो को कम कर दिया जाएगा। ध्यान समझना, डेफिशिएंट डिमांड कंट्रोल करने के लिए लीगल रिजर्व रेशियो को कम कर दो। जैसे ही लीगल रिजर्व रेशियो कम हो जाएगा, जैसे ही एलआरआर लीगल रिजर्व रेशियो कम होगा, लोग लोन क्या करेंगे, मतलब बैंक लोन ज़्यादा दे पाएंगे। जब बैंक लोन ज़्यादा देंगे तो लोग डिमांड भी ज़्यादा करेंगे और बाद में AD As के बराबर हो जाएगा।
तो excess demand कंट्रोल करने के लिए लीगल रिजर्व रेशियो को बढ़ा दो या सीआरआर एसएलआर को बढ़ा दो, और डेफिशिएंट डिमांड कंट्रोल करने के लिए लीगल रिजर्व रेशियो कम कर दो। इसी बात को लैंग्वेज में बना के लिखना है आपको कि सीआरआर एसएलआर से किस तरीके से excess demand और डेफिशिएंट डिमांड को कंट्रोल किया जाता है। ओके, तीसरा है ओपन मार्केट ऑपरेशन। अच्छा, ओपन मार्केट ऑपरेशन का मतलब है sale and purchase of government security by RBI, यानी कि सरकार के बिहाफ में, क्योंकि सरकार का एजेंट कौन है? आरबीआई, है ना। तो सरकार के बिहाफ में आरबीआई सरकारी शेयर्स को बेचता है जनता को, ठीक है। तो अगर कंट्री में excess demand है, लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, excess demand है, तो आरबीआई क्या करेगा? सेल करेगा सरकारी सिक्योरिटी, जिसको ट्रेजरी बिल्स बोलते हैं, ठीक है, टू पब्लिक। आरबीआई सेल करेगा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज टू पब्लिक। तो जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है ना, वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल करेगा पब्लिक को। तो आरबीआई सेल करेगा सिक्योरिटीज पब्लिक को, तो पब्लिक खरीदेगी, तो पब्लिक क्या, कहाँ से पैसा लाएगी उसकी पेमेंट करने के लिए? Public withdraw money from commercial bank. Public अपना पैसा भाई ऑनलाइन पेमेंट करनी है, बैंक के थ्रू पेमेंट करनी है, public withdraw money from commercial bank. तो पब्लिक अपना पैसा जब कमर्शियल बैंक से विड्रॉ कर लेगी तो कमर्शियल बैंक लोन कम दे पाएगी, सीधी सी बात, सबने पैसा निकाल लिया तो अगर लोन कम तो डिमांड कम, और excess demand में डिमांड ज़्यादा था, इस तरीके से उसको कम किया गया। समझ गए बात को? नेक्स्ट है डेफिशिएंट डिमांड। नेक्स्ट है डेफिशिएंट डिमांड। अगर डेफिशिएंट डिमांड है तो क्या करेगी क्लास? आरबीआई क्या करेगी? परचेज सिक्योरिटी, उल्टा RBI purchase, RBI purchase securities from public. तो जो जनता को सिक्योरिटीज इशू किया था ना, उसे आरबीआई पब्लिक से वापस खरीद लेगी। तो पब्लिक ने सिक्योरिटी में इन्वेस्ट किया था, अब पब्लिक से सर आरबीआई वापस ले ले रही है, तो पब्लिक, पब्लिक को पैसा मिलेगा काफी सारा। भाई यहाँ पे पब्लिक ने पैसा दिया था बैंक से निकाल के, अब पब्लिक को पैसा मिलेगा तो वो बैंक अकाउंट में आएगा डायरेक्टली। पब्लिक डिपॉजिट, वैसे पब्लिक जानबूझ के डिपॉजिट नहीं करती, वो बैंक खाते में ही पैसा आता है। तो public deposit money into commercial bank, ठीक है। तो पब्लिक पैसा कमर्शियल बैंक में जमा करेगी, जिसकी वजह से क्लास कमर्शियल बैंक के पास ज़्यादा पैसा आएगा, उनकी लोन देने की कैपेबिलिटी बढ़ जाएगी, वो लोन ज़्यादा देंगे। डेफिशिएंट डिमांड में डिमांड कम थी, लोगों को लोन ज़्यादा मिलेगा, लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे और फाइनली AD AS के बराबर हो जाएगा। समझ रहे हो? बैंक रेट बढ़ेगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल होगा, सीआरआर एसएलआर बढ़ेगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल होगा, सेल करेंगे गवर्नमेंट सिक्योरिटी को तो इन्फ्लेशन कंट्रोल होगा, परचेस करेंगे तो डिफ्लेशन कंट्रोल होगा, और बैंक रेट और लीगल रिजर्व रेशियो कम होगा तो डिफ्लेशन कंट्रोल होगा। ये हंड्रेड परसेंट पेपर में आएगा, मनी बैंकिंग में भी है, बैंकिंग में भी है, AD AS में भी है, तो इसको बिल्कुल स्किप मत करना।
कभी-कभी क्या होता है कि कमर्शियल बैंक के पास सरप्लस पैसा आ जाता है, लोगों ने ज़्यादा पैसा जमा कर दिया, ठीक है, जैसे नोटबंदी के टाइम पे हुआ, लोगों ने बैंकों में ज़्यादा पैसा जमा कर दिया अपना सारा, ठीक है। जब अभी कुछ टाइम, अ, 2000 के नोट जब सरकार ने बोला वापस ले रहे हैं, तब लोगों ने पैसा जमा कर दिया बैंक के पास। तो इनके पास काफ़ी ज़्यादा पैसा जब कमर्शियल बैंक के पास आ जाता है तो कमर्शियल बैंक इस पैसे का प्रॉपर यूटिलाइजेशन के लिए क्या करती है, इसको आरबीआई के पास पार्क कर देती है, मतलब आरबीआई को दे देती है और वहाँ से कुछ ब्याज मिल जाता है। तो जिस रेट पे आरबीआई इनको इंटरेस्ट देती है ना कमर्शियल बैंकों को, उसको बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट। रेपो रेट मतलब जिस रेट पे कमर्शियल बैंक आरबीआई से उधार ले रहा है। रिवर्स रेपो रेट जहाँ पे कमर्शियल बैंक आरबीआई को उधार दे रहा है, ऐसा समझ लो। उसको उधार देना तो एग्जैक्टली नहीं कहेंगे, बट हाँ कि सरप्लस पैसा आ गया तो शॉर्ट टर्म के लिए वहाँ पे पार्क कर देती है ताकि कुछ ब्याज ही मिल जाए, है कि नहीं। तो उसको बोलते हैं reverse repo rate. To control excess demand, अगर कंट्री में excess demand है तो आरबीआई क्या करती है, इंक्रीज करती है रिवर्स रेपो रेट। इससे फायदा क्या होगा कि कमर्शियल बैंक क्या करेगी, जनता को उधार नहीं देगी, कमर्शियल बैंक के सारा पैसा आरबीआई को दे देगी, क्योंकि वहां से अच्छा खासा ब्याज मिल रहा है। तो कमर्शियल बैंक आरबीआई को जब पैसे दे देगी तो जनता को नहीं दे पाएगी, लोन कम, लोन कम तो डिमांड कम। और आरबीआई चाहती क्या थी कि excess demand में लोग डिमांड कम करें, लोग डिमांड कम करें थोड़ा ताकि इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में आए और फाइनली AD AS के बराबर हो जाए, ठीक है। टू कंट्रोल डेफिशिएंट डिमांड, और अगर डेफिशिएंट डिमांड है तो क्या हुआ क्लास, जब लोग डिमांड ही नहीं कर रहे तो आरबीआई चाहती है भैया तुम हमें पैसे मत दो, जनता को पैसे दो, उनके पास पैसा पहुंचना चाहिए, ठीक है। तो रिवर्स रेपो रेट, देखो अरे आरबीआई ना रेगुलेटर है, ठीक है, एपेक्स बैंक है, मुनाफे के लिए काम नहीं करती है, ये बैंकिंग में पढ़ा रखा है मैंने आपको, वो जनता की भलाई के लिए काम करती है। तो रिवर्स रेपो रेट कम हो जाएगा तो बेचारे बैंक फिर आरबीआई को लोन नहीं देंगे क्योंकि कम ब्याज मिल रहा है, तो वो लोन ज़्यादा देंगे पब्लिक को, तो पब्लिक के पास पैसा पहुंचेगा, पब्लिक को ऑफर देंगे नए नए कि बहुत कम रेट में मिल रहा है, है ना, इजी डॉक्यूमेंटेशन पे लोन मिल जाएगा, तो डिमांड ज़्यादा, और अगर डिमांड ज़्यादा होगी तो डेफिशिएंट डिमांड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। डेफिशिएंट डिमांड में डिमांड कम था, आरबीआई की इस पहल से डिमांड को बढ़ाया जाएगा। <clears throat> तो ये है सारे के सारे मॉनेटरी मेजर्स जिनसे reserve bank of India excess और डेफिशिएंट डिमांड को कंट्रोल करती है। मैं एक बार फिर से इस चीज़ को क्लियर कर देता हूँ, ध्यान से अच्छे से सुनो। <clears throat> बैंक रेट बढ़ेगा तो इन्फ्लेशन या excess demand कंट्रोल होगा, ये बढ़ेगा तो excess demand, ये सेल होगा तो excess demand, ये बढ़ेगा तो excess demand, और ये घटेगा तो डेफिशिएंट डिमांड, ये भी घटेगा डेफिशिएंट डिमांड, परचेज होगा डेफिशिएंट डिमांड, ये भी घटेगा डेफिशिएंट डिमांड। कितना सिंपल है इनको लर्न करना, चाहे एमसीक्यू आए चाहे बड़े क्वेश्चन आए, राइट।
नेक्स्ट है क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स, इसके अंदर है मार्जिनल रिक्वायरमेंट। ये होता क्या है, ठीक है, मैं बैंक के पास गया, मेरे पास एक प्रॉपर्टी है जो कि है 10 लाख की, मैंने कहा बैंक से कहा बैंक मुझे लोन दे दो, बैंक कहता है जी 7 लाख का लोन देंगे, 3 लाख का एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी रखेंगे आपका, इसी एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी को बोलते हैं मार्जिनल रिक्वायरमेंट, यानी कि it is the difference between amount of loan taken and assets mortgage या प्रॉपर्टी मॉर्गेज। जो प्रॉपर्टी आपने गिरवी रखी है उसकी वैल्यू 10 लाख है, लोन सिर्फ 7 लाख का मिला है। कल को अगर आप सोचोगे नहीं इसका लोन नहीं देते हैं तो आपको लगेगा कि यार बैंक मेरी प्रॉपर्टी गिरवी रखी जो है उसे जब्त कर लेगी, उसे किसी और को नीलाम कर देगी, क्योंकि बैंक के पास पावर है, आपने सिग्नेचर कर रखे हैं, बैंक को आपने कागज़ दे रखे हैं उसके, तो इसीलिए आपको डर रहेगा कि भैया आप लोन की पेमेंट करो, क्यों 7 लाख ना दोगे 10 लाख का चला जाएगा प्रॉपर्टी, है कि नहीं। तो इसीलिए बैंक मार्जिन रखती है। अब अगर ये मार्जिन 3 की जगह 4 लाख कर दे तो बैंक लोन 7 की जगह 6 लाख दे पाएगा। तो आप क्या समझ रहे हो, मार्जिन बढ़ेगा तो लोन कम जाएगा, बैंक मार्जिन 5 कर देगी तो लोन और कम हो जाएगा 5, तो मार्जिन बढ़ेगा लोन कम, मार्जिन घटेगा तो लोन ज़्यादा। इसका मतलब मार्जिनल रिक्वायरमेंट का एक नेगेटिव रिलेशनशिप हो गया किसके साथ, लोन के साथ, या जो पब्लिक को कैश जो लोन मतलब कि क्रेडिट फैसिलिटी जो है वो कम हो जाएगी, नेगेटिव रिलेशनशिप है। तो अगर कंट्री में excess demand है, टू कंट्रोल excess demand, तो जनता को पैसे कम देने हैं तो आरबीआई मार्जिन रिक्वायरमेंट को बढ़ा देगी। जैसे ही मार्जिन बढ़ जाएगा अपने आप ही देखो लोन कम हो जाएगा, है ना। मार्जिन 4-5 कर दिया बेचारे को, 10 लाख की प्रॉपर्टी में 5 लाख का ही लोन मिला, तो वो 5 लाख की डिमांड करेगा। भाई इस लोन से वो क्या करेगा, किसी को पे ही तो करेगा, लोन ले घर थोड़ी कोई रखता है, पे करेगा, इन्वेस्ट करेगा, तो डिमांड अपने आप ही कम होगी। और अगर कंट्री में डेफिशिएंट डिमांड है तो आरबीआई कहती है टू कंट्रोल डेफिशिएंट डिमांड, इसे डेफिशिएंट डिमांड कहो, डिफ्लेशन कहो, deflationary gap कहो, अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम कहो, बात सेम है, आंसर सेम ही रहने वाला है। मार्जिन कम हो जाएगा, जैसे ही मार्जिन कम हो जाएगा तो बैंक लोन ज़्यादा दे पाएंगे, है ना। जब लोन ज़्यादा देंगे बैंक तो डिमांड भी ज़्यादा होगा। और डेफिशिएंट डिमांड में जो प्रॉब्लम थी ना, डिफ्लेशनरी डिमांड कम होने की, तो डिमांड बढ़ के, ये डिमांड जो है ना एग्रीगेट डिमांड है, ठीक है, तो डिमांड बढ़ जाएगा तो कंट्रोल हो जाएगा आपका डिफिशिएंट डिमांड या अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम, या जो deflationary gap है ना उसको कम कर देंगे, मिनिमाइज कर देंगे, ताकि इकोनॉमी बाद में इक्विलिब्रियम में आ जाए। अभी जो क्वालिटेटिव मेजर है ना, इसको बैंक के ऊपर ऑप्शनल रहता है, इट इज़ नॉट मैंडेटरी। कई बार बैंक इसको फॉलो नहीं करते, बैंक कहते हैं नहीं हमारे कस्टमर बिगड़ जाएंगे अगर हम उनको बोलेंगे 10 लाख की प्रॉपर्टी पे 5 लाख का लोन देंगे तो बैंक कस्टमर हमारे यहाँ से खाता ही बंद कर देगा, कंपटीशन इतना कहीं और खुलवा लेगा, वो किसी और बैंक को अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। तो इसीलिए क्लास ये जनरली कम फॉलो होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं क्वालिटेटिव मेजर्स। लेकिन जो bank rate, repo rate, C R R, S L R, open market operation, reverse repo rate, वो बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो होता है और बड़े पैमाने पे उससे क्रेडिट को कंट्रोल किया जाता है, इसलिए उसको क्वांटिटेटिव बोलते हैं। ये क्वालिटेटिव है।
वो एक्चुअल क्वांटिटेटिव है। तो ये है क्लास सारे के सारे monetary policy में क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव मेजर्स। तो एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन छः नंबर का बनेगा जहाँ पे excess demand उसको क्या क्या कैसे कंट्रोल करें और या डेफिशिएंट डिमांड उसे कैसे कंट्रोल करें, डायग्राम के थ्रू। बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब बहुत श्योर शॉट आना ही आना है, उसको अच्छे से पढ़ लेना, राइट। तो आज ही क्लास में बस इतना ही। बहुत बड़ा चैप्टर है, बारह नंबर का है। मैं कोशिश करूँगा दस बारह क्लासेस लूँ थोड़ा थोड़ा प्यार से। अगर मैं कोशिश कर रहा हूँ दस बारह दिन, अगर मैं दो हफ्ते में भी बारह दिन मान लो दो हफ्ते, अगर मैं दो हफ्ते में भी डेली की वीडियो डाल के इस चैप्टर ख़त्म करता हूँ तो भी बहुत जल्दी ख़त्म हो रहा है, समझ लो चैप्टर है। स्कूल में फॉर्मेलिटी होती है, फटाफट फटाफट रीड किया बता दिया, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। आप पूरे बारह वीडियोस देखो, अगर एक भी क्वेश्चन ऐसा हो जो पहले आया हो तुम ना बना पाओ, आगे आए तुम ना बना पाओ, तो मेरी गारंटी है हर एक क्वेश्चन आसानी से बना लोगे। नोट्स भी डाल दिए मैंने आपको, टेलीग्राम पे भी दे दिए, हर चीज़ मैं अच्छे से करा रहा हूँ। ऑब्वियसली क्लास में अच्छे से कराऊंगा तभी आप लोग देखोगे भी और सपोर्ट भी करोगे। तो अगर आपको समझ आ रहा है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, काफ़ी सारे बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye. अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखना।